हेलो क्रिकेट लवर्स, तो भाई shoaib akhtar ने इंडिया पाकिस्तान और विराट बाबर और भी काफ़ी बड़े मुद्दे उठाए और उन पर काफ़ी बड़ी बात कही। तो शुरू करते हैं इस video को। हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब? तो विराट कोहली के बारे में क्या कहा उन्होंने उसके बारे में तो बताऊंगा। vikrant gupta सर और shoaib akhtar के बीच में काफ़ी बड़ी कॉन्वर्सेशन हुई और काफ़ी बेहतरीन बात हुई, काफ़ी बड़े मुद्दे उठाए गए। तो जो उनकी 50 मिनट की video थी वो आप स्पोर्ट्स तक या फिर shoaib akhtar के चैनल पर भी देख सकते हो, परंतु उस पूरी video का कंक्लूजन मैं अपनी video में बताऊंगा और 3 मिनट में सारे क्वेश्चन बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले उनसे जो सवाल पूछा जाता है कि वो ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान का इंग्लैंड में प्रदर्शन था उनको लेकर उनका क्या कहना है, तो भाई उसको लेकर shoaib akhtar ने कहा कि काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है और उनको इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतना बुरा खेलेगी, परंतु जिस हिसाब से पाकिस्तान क्रिकेट खेल रहा है तो उन्होंने कहा कि पचास ओवर की क्रिकेट इतनी बेहतरीन पाकिस्तान नहीं खेल रहा, परंतु उन्होंने अपने आप से बताया यूएई में जो t20 world cup होने वाला है उसमें कहीं ना कहीं पाकिस्तान बहुत ही अपर हैंड होगा। और जो india vs pakistan के बारे में उन्होंने यह कहा कि india vs pakistan दो बार मैच खेलने वाले हैं और पाकिस्तान इंडिया को फाइनल में हराएगा। बहुत बड़ी स्टेटमेंट यह निकल कर आई है जहां पूरा विश्व पाकिस्तान को जिसे बोलते हैं काफ़ी बैकफुट पे मान रहा है, परंतु उनकी इतनी बड़ी स्टेटमेंट उनके कॉन्फिडेंट को दर्शाती है। परंतु पाकिस्तान की जो परफॉर्मेंस कर रही है टीम वो इंटरनेशनल क्रिकेट में वो आप जानते ही हैं। तो उनसे सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान की जो टीम है उसके डिक्लाइन का सबसे बड़ा कारण क्या है, तो उन्होंने कहा कि एवरेज प्लेयरों को ही कमान सौंपी जा रही है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एवरेज लोगों को ही हेड बना रहे हैं। इस यही वजह है कि वो पाकिस्तान की जो टीम है वो हाई लेवल पर बिल्कुल नहीं जा पा रही है। उनसे Indian cricket के बारे में भी पूछा जा रहा है कि Indian cricket ने ऐसा क्या किया, तो उन्होंने यही कहा कि इंडिया के जो बीसीसीआई है उसने काफ़ी अच्छी चीज़ें इंप्लीमेंट किया। लाइक आप देख सकते हो नाइन्टीज़ में पाकिस्तान टीम की बॉलिंग इतनी बड़ी स्ट्रेंथ थी, अब प्रेजेंट में आप इंडिया की बॉलिंग देख सकते हो कितनी बेहतरीन है। उनसे अगला सवाल पूछा जाता है कि कहाँ देखते हैं वो Indian cricket को, तो उन्होंने यह बताया कि जो इंडिया का क्रिकेट है अभी प्रेजेंट टाइम पे बहुत ही बेहतरीन है। और उनसे विराट कोहली और babar azam के बारे में भी सवाल पूछे गए। बहुत ही ज़्यादा बोलते हैं कि इंडिया पाकिस्तान में काफ़ी टफ कंपटीशन रहता है इस चीज़ के ऊपर। कई लोग कहते हैं babar azam टॉप पर है, कई लोग कहते हैं विराट कोहली टॉप पर है, परंतु उन्होंने यह कहा कि babar azam अभी सीख रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन टाइम पे है और विराट कोहली 70 शतक जड़ चुके हैं और लेजेंड्स की कैटेगरी में है अभी वो। परंतु उन्होंने यह कहा कि नाइन्टीज़ में अगर विराट कोहली 30 शतक भी लगा देते तो उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा थी। उन्होंने यह कहा कि प्रेजेंट टाइम पे इतने बेहतरीन फास्ट बॉलर निकल कर नहीं आ रहे जितने कि नाइन्टीज़ में थे। नाइन्टीज़ में आप देख सकते हो कि जब पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, वेस्ट इंडीज़ हो, साउथ अफ्रीका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, इंडिया हो, सबके पास बेहतरीन बॉलिंग का पेस अटैक था। परंतु उन्होंने कहा कि अब कुछ चुनिंदा टीम बची है और जो इंटरनेशनल क्रिकेट का जो मज़ा है वो ख़त्म हो गया। उन्होंने ये कहा कि जो लीग होती है उन्होंने जो इंटरनेशनल क्रिकेट है उसको ख़राब करके रख दिया है। लोग कम से कम ओडीआई आप देखते हो, टी ट्वेंटी होती है बहुत कम होती है, ज़्यादातर पूरे साल में आप देखेंगे कि जितने भी कंट्रीज़ हैं वो सब अपनी लीग कराती रहेंगी। उसके बाद उन्होंने कहा babar azam से बहुत आगे विराट कोहली, तो उन्होंने कहा कि 10 साल बाद आप कंपेयर कर सकते हो विराट कोहली babar azam को, 10 साल बाद कुछ कह सकूंगा मैं, या फिर आप भी कुछ कह सकोगे कि हाँ भाई कौन आ जाए, विरा-, विराट कोहली आ गया या babar azam आ गया। तो उन्होंने कहा babar azam और विराट कोहली का प्रेजेंट में तो कोई मुकाबला नहीं है। विराट कोहली कहाँ इतने पुराने टाइम से खेल रहे हैं और babar azam 2016-17 से खेल रहे हैं, काफ़ी जल्दबाजी होगी इस चीज़ को कहना।
तो shoaib akhtar ने यह कहा कि जो babar azam है अभी प्रेजेंट टाइम पे रिस्क नहीं ले रहे हैं, ओपनिंग करके अपना स्लॉट जिसे बोलते हैं, थोड़ी सी सेल्फिश इनिंग उनको लग रही है babar azam की, तो वो चाहते हैं कि टू डाउन खेले वो और प्रूफ करे अपने आप को कि हाँ नॉकआउट मैचेस में या फिर जो भी एलिमिनेटर मैचेस होंगे वहाँ मैं अपने आप को प्रूफ करके दिखाऊंगा। तो उन्होंने कहा कि थोड़ा सा ऊपर आना पड़ेगा babar azam को, टू विकेट पर आना पड़ेगा, चौथे नंबर पर आना पड़ेगा, क्योंकि कप्तान को थोड़ा सा डेडिकेशन भी दिखाना पड़ता है, सेक्रीफाइसेस भी करने पड़ते हैं और जिसे बोलते हैं रिस्क भी लेना पड़ता है, जो कि लेना पड़ेगा किसको, babar azam को। इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के मैच को लेकर भी काफ़ी बड़ी प्रेडिक्शन उन्होंने कही है। उन्होंने कहा कि इंडिया की जो टीम है उसने अभी बेहतर तरीके से परफॉर्मेंस नहीं करा है और उन्होंने यह कहा है कि काफ़ी लैक ऑफ प्रैक्टिस है इंडिया की टीम। तो बाकी देखते हैं कि कैसा है। उन्होंने इंग्लैंड को अपर हैंड दिया। उन्होंने कहा कि इंग्लैंड की बॉलिंग बहुत ही शानदार है, उनकी बैटिंग को भी आप बिल्कुल हल्के में नहीं ले सकते। आप काउंटिंग में देख सकते हो हामिद ने कैसा गेम दिखाया जो कि शौक कर सकता है पूरी सीरीज़ में। उन्होंने कहा है कि जो रूट भी काफ़ी बेहतरीन बल्लेबाज हैं और जो इंग्लैंड की टीम है वो उसको बिल्कुल भी अंडररेट ना करे और इंडिया की टीम को कुछ ना कुछ बेहतरीन करके दिखाना पड़ेगा और आगे के जो प्लेयर हैं उनको इंजरी से बचना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हो उन्होंने कहा है कि आपके जो सीनियर प्लेयर हैं, मैं एज अ कोच अगर इंडिया को बताऊंगा तो यही बताऊंगा कि इंडिया की टीम को ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ प्रैक्टिस करनी चाहिए और उस पिच का यूज टू होना चाहिए, जब भी फायदा है। अगर इंडिया यूज टू नहीं होती है तो शायद इंग्लैंड का थोड़ा अपर हैंड होगा जो अभी सीरीज होने वाली है इंडिया वर्सेस इंग्लैंड में। तो I hope जो मैंने आपको बताया है आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।